नमस्कार दोस्तों, मैं आयूश ब्रदोरिया, लोग बात में आपका स्वागत करता हूँ आज मैं साहित अकैदंबी के साहितोसब कारेक्रम में उपस्तित हूँ आज हमारे बीच अनुवादक श्री जानкіप्रषाद सर्मा जी उपस्तित हैं जिनसे हम अनुवाद के विशय में कुछ चर्चा करेंगे तो सर जैसा कि आपने कहा है कि वाद हो समवाद हो फिर उसका अनुवाद हो अगर आम तोर पर या आम भाषा में अगर या कोई आम व्यक्ति इसके बारे में बोलेगा या ये कथन कहेगा तो एक साधारन शब्द होगा पर जब ये कोई साहेतिकार या कोई अनुवादक ये शब्द बोलता है या कथन बोलता है तो इसके पीछे विशेश कारण होता है तो आप उस कारण को बताते हैं मुझे उस कारण को बताने में कुछ संकोश नहीं होगा दरसल जिस तरह का सामाजिक सेनेरियो हमारे सामने आज बन रहा है उसमें समवाद को खत्म करने की भिन्न भिन संस्कृतियों भिन्न भिन्न भाशाओं और भिन्न भिन्न समवदायों के बीच जो एक जीवन्त समवाद है उस समवाद को खत्म करने का जो एक दुर्भाग्यपूर्ण जो प्रियत्न किया जा रहा है उस की में जाहर है एक अनवादक एक लेखक होने के नाते अपने अनवाद कर्म के माध्यम से मैं उसका प्रतिरोध करता हूँ ये प्रतिरोध सिर्फ ये नहीं है कि मेरा रूप प्रतिरोध का भिन्न है क्योंकि हम एक रचनात्मक काम के जरिये एक गलत बात का गरूत कर सकते हैं अगर संवाद हींता को बढ़ा जा रहा है तो संवाद को खायम करने के लिए हम भाषाओं की इवीज भारती भाषाओं की इवीज परस पर अनुवात के माध्यम से, उसंवाद को खायम कर सकते हैं दूसरे बात ये है क्योंकि देखिए में मैंने अपने बक्त में पहले भी कगा था कि एक लेखक होने के नादर मैं बार बार इस बात को जोर देता हूं कि मैं अकेले लेखक की भूमिका पर भी बात करना पसंद नहीं करता आपकी एक winners 1991 की नागरिक की भूमिका वह ज्युला को आपको आपके संस्कृति की यहां तक यह राजनीतिक युदाइत वह है हमें से क्यों संकुच करना चाहिए कि हमारा राजनीतिक युद्ध्रत हुए राजना पो IPS है के एक हमारा देखिए शुद्ध संस्कृति से बात नहीं बनेगी जब संस्कृति आप कहते हैं तो संस्कृति जायरे क्लास बेस्ट होती है आप यह कहें कि संस्कृति अपने आप में क्या है आप यह देखिए कि जो एक किसान वर्ग है उसकी संस्कृति भिन है और हमारे देश म आदिवासियों का जो के जो भिन्द भिन्द जिसे मद्द प्रदेश में जब हुआ है और जिन्द वाड़ा हैं मद्द प्रदेश में और जैसे राजस्तान की अंदर को जिल्ले हैं और जैसे पूरबोत करे हमारा तो हमारी आदिवासि जो संस्कृति है वो इतनी जाद संपन लिए थाको हम जिसे मेने कहा था इकिश लाफ के मशूर कि चमन बें इख लाफिये रंग अभू से बात बन्ती है सुम्हीत तुम क्या हो हमेँ हमे तो यह जो इकशिलाफ है रंग याने जो रंग और खुश्वों की जो भिन्दा है तो आपने कहा मैं वाद और समवाद पर आता हूं कि बुनियादी बात यह है कि वो समवाद हो वाद हो याने आपने कहा वाद है मैं आप से जुड़कर कुछ कहूं वो समवाद है और फिर आप अनुवाद पर आईए तो प पुंसे तो आप ने वह सों और किए आप उप्हिड़ाइट कही साने चीह उतला दू liberald नाले कुछा या एंगरेज़ी भाषा जादा ही अनुवाद में तो आप बता सकते हैं कि उर्दू किसी भी तरह हमारी विलूप तो ना हो और हमारे बीच रहे इस पर आपके विचार क्या रहेंगे किस प्रिकार से हैं कि एक जो मैं करीब पचास वर्ष से काम कर रहा हूं विच्छेत्र में और बच्पन से उर्दू में साथ में पढ़ता रहा हूं एक बात तो यह है कि जो कि क्या अच्छा हो आप यह देखिए कि हम उत्तर भारतिये कोई अपवाद ऐसा हो तो मैं कह नहीं सकता हम उत्तर भारतिये एक भी दाख्षणात लिपी नहीं जानते हैं मलयालम की लिपी या तेलोगों की लिपी या तमिल की लिपी या कर्नड की लिपी तो उत्तर भारतिये एकता की बात करते हैं आप अखंडता की बात करते हैं यह अखंडता और एकता हर जगर रिफलेक्ट होनी चाहिए हम उत्तर भारतिये दक्षण की एक भी लिपी को नही और दक्षन के लोग उत्तर भारत की यहने हिंदी लिपी से बहुत ज़ाद अबाकिफ है तो पहली बात तो यह है कि हमें यह चाहिए कि हम एक सेदिक लिपियों को जाने मुझे कई बार आश्चर यह होता है कि पंजाब की प्रिश्भूमी सा आई वे जो परिवार है पंजाब की प्रिश्भूमी सा आई वे परिवार में गुरुमों की नहीं जानते लड़के-लखिया अच्छी अंग्रेजी बोलते हैं सब कुछ है सारी बाते हैं और वो घर में पंजाबी भी बोलते हैं वो बोल सकते हैं मैंने बोलने का और इस्क्रिप्ट दिक्र वहां भी किया था मैं कह रहा था ना कि बोली तो जबान जाती है इस्क्रिप्ट बोली नी जाती लेकिन हम पंजाबी बैक्ग्राउंड से आई हुए जो आपकी उमर के जो बच्चे हैं वो गुर्मों की नहीं जानते और उर्दू क तो सिमठती जा रही है अपने आप में सिमठती है अब सवाल एक उर्दू से हम जोड़े कैसे तो देखिए इसका एक रास्ता यह है कि देवनागरी के माध्यम से जो उर्दू साहित हमारे सामने आ रहा है मैंने महसूस किया है कि देवनागरी के माध्यम से क्योंकि सुला भ भारत के अधिकांशनी लगबख सभी लोग देवनागरी लिभी पढ़ सकते हैं तो देवनागरी के माद्दियम से जो उर्दू साहित हमारे सामने आ रहा है उस उर्दू साहित आदब उस उर्दू अदब के जरिये हम जो है उर्दू तक पहुंचे और यही हमारे भीतर एक से यह शौक पैदा करेगा कि हम उस स्क्रिप्ट को भी सीखेंगे तो अनुवाद उपलब्द हैं अनुवादों के माद्दियम से मैं खुद बहुत पचासो किताबों का अनुवाद में खुद ही कर चुका हूँ यहां से सीरीज जो है वेस्ट राइटर्स की जो मेकर साफ इन्या लेटर्स की सीरीज ने उसमें से पंदरा किताबों के अनुवाद में खुद कर चुका हूँ अच्छा तीसरी बात यह है कि मुझे यह सुनकर बड़ा ताज्यव होता है कि लोग कहते है कि हैसाई जी कि मैं अर्दू नहीं जानता है अर्दू नहीं जानती देखिए जोर शब्द का आपने इस्तमाल किया भी आपने उसमें आपने कई शब्दों को सही उचारण के साथ बूला तो आप यह नहीं कह सकते कि मैं उर्दू नहीं जानता आप उस भाशा को जानते हैं उसकी और कुछ धन्यवाद इसी के साथ देखते रहे हैं लोग बात जंता की बात देखते रहे हैं